Welcome to beauty secrets. Friends, आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप अपने फटे हुए स्याह होंठों को पिंक और सॉफ्ट बना सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए वैसलीन वन टेबल स्पून। किसी बाउल या प्याली में हम वन टेबल स्पून के करीब वैसलीन निकाल लेंगे। नेक्स्ट चीज़ जब हम इसमें ऐड करेंगे वो है लेमन। लेमन के हम इसमें हाफ़ टेबल स्पून ऐड करेंगे या फ्यू ड्रॉप्स, चार से पाँच ड्रॉप्स हम इसके ऐड कर देंगे। सीड्स हमने साइड पे कर दिए हैं। अब इसके बाद जो थर्ड चीज़ हमें चाहिए वो है कोकोनट ऑयल यानी नारियल का तेल। अब हमने इसमें नारियल का तेल ऐड कर दिया है। जैसा कि हम देख सकते हैं कि वैसलीन थोड़ी सी हार्ड है और हमें एक स्मूथ सा पेस्ट बनाना है, एक बाम रेडी करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि एक दूसरा बाउल लेंगे, उसके अंदर हम गर्म पानी लेंगे और इस बाउल को हम इस बाउल के अंदर रख देंगे, दूसरे बाउल के अंदर रख देंगे। इसको हम तकरीबन पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ा सा गर्म हो जाए और फिर मिक्स करने में आसानी होगी। पाँच मिनट यहाँ पर तकरीबन हमें हो गए हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स नाइसली। अच्छे से जब इसको हम मिक्स कर चुके होंगे तो फिर हमारा बाम जो है वो बिल्कुल रेडी है, क्योंकि हम इसमें तमाम इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो ऐड कर चुके हैं। अब हम इसको यूज़ कर सकते हैं। बेहतरीन रिज़ल्ट के लिए आप इसको रोज़ इस्तेमाल करें। इस्तेमाल किस तरह से आपको इसको करना है, आप इसको पंद्रह मिनट के लिए लगाकर अपने होंठों पर छोड़ दें और उसके बाद आप नॉर्मल टैप वाटर के साथ अच्छे से अपने होंठ वॉश कर लें। यहाँ पर हमने जो बाम रेडी की है इससे हमारे तकरीबन पंद्रह से बीस दिन आराम से निकल जाएंगे। इसको महफूज करने का तरीका ये है कि आप इसको किसी कूल प्लेस, फ्रिज वगैरह में किसी कंटेनर के अंदर डालकर महफूज कर लें। बेस्ट है, ज़रूर ट्राई करें।